हाँ तो मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel online classes by Shankar Jat में। आज अपन पढ़ेंगे कक्षा दसवीं की poem my good right hand, my good right hand, जिसको लिखा है चार्ल्स मैके ने। तो कक्षा दसवीं के पाठ्यक्रम में कुल तीन पोइम हैं और उसमें से जो पहली पोइम अपन पढ़ चुके हैं रिस्क्स, और ये अपनी दूसरी पोइम है My Good Right Hand, और इसको लिखा है चार्ल्स मैके ने। इसका जो पहला स्टेंजा है वो अपन देख लेते हैं। I fell into grief and began to complain. I looked for a friend but I sought him vain. Companions were shy and acquaintance were cold. They gave me good counsel but dreaded their gold. ये इस पोइम का पहला स्टेंजा है और इस स्टेंजा में कवि हमको अपनी जो स्थिति है उसके बारे में बताता है कि एक बार वह किस प्रकार कठिन परिस्थिति में पड़ गया था और उसने अपने मित्रों को, अपने परिचितों को, अपने रिश्तेदारों को सहायता के लिए निवेदन किया, लेकिन किसी ने भी उसकी आर्थिक रूप से मदद सहायता नहीं की और सब उसको अच्छी से अच्छी सलाह देते थे, लेकिन उसको रुपया पैसा धन दौलत देने से डरते थे। तो अपन लाइन टू लाइन इसको समझ लेते हैं। कवि कह रहा है कि I fell into grief, grief कहते हैं दुख। तो कवि कह रहा है कि एक बार वह दुख में पड़ गया, फेल यानी पड़ गया। तो I fell into grief कि एक बार मैं दुख में पड़ गया, and began to complain, complain कहते हैं शिकायत। तो एक बार मैं दुख में पड़ गया, परेशानी में पड़ गया, कठिनाई में पड़ गया और मैंने शिकायत करना शुरू किया, कंप्लेन करना शुरू किया, अपने मित्रों और परिचितों रिश्तेदारों को इसके बारे में बताना शुरू किया। I looked for, looked for कहते हैं तलाश, तलाश करना। तो I looked for a friend कि मैं, मुझे एक मित्र की तलाश थी, या मैंने एक मित्र को तलाश किया, या मैंने एक ऐसे मित्र की तलाश की जो मुझे हेल्प कर सके, मेरी हेल्प कर सके। बट लेकिन I sought him vain, vain कहते हैं व्यर्थ, लेकिन मेरे पाने की कोशिश व्यर्थ रही। यानी कवि ये कहना चाह रहा है कि मैंने उस कठिन परिस्थितियों में अपने लिए एक सच्चे मित्र की तलाश की जो मेरी मदद कर सके, लेकिन उस सच्चे मित्र का ढूंढना मेरे लिए बिल्कुल व्यर्थ रहा, यानी मैं सच्चा मित्र प्राप्त नहीं कर सका। कंपेनियंस वर शाई, कंपेनियंस का मतलब होता है साथी, मित्र। वर शाई, शाई कहते हैं कतराना। कंपेनियंस वर शाई, मित्र जो है वो कतराने लगे, मेरी मदद करने से बचने लगे, मेरे सामने आने से डरने लगे। एंड अक्वेंटेंस, अक्वेंटेंस कहते हैं परिचित लोग, और मेरे जो परिचित लोग थे वर कोल्ड, कोल्ड का अर्थ है रूखा, उनका जो व्यवहार है मेरे प्रति रूखा हो गया। तो कवि कह रहा है कि जब मैंने अपने मित्रों और रिश्तेदारों को इस संबंध में निवेदन किया तो मेरे कंपेनियंस वर शाई, मेरे जो मित्र थे वो मेरी मदद करने से कतराने लगे, एंड एक्वेंटेंस वर कोल्ड, और जो मेरे परिचित थे वो भी मेरे प्रति रूखा व्यवहार करने लगे। They gave me good counsel, counsel कहते हैं सलाह। They gave me good counsel, they gave me उन्होंने मुझे दी गुड काउंसिल, अच्छी सलाह दी, बट ड्रीडेड देयर गोल्ड, लेकिन गोल्ड कहते हैं सोना, धन, संपत्ति, ड्रीडेड डरते थे, तो उन्होंने मुझे अच्छी सलाह देके मेरी मदद जरूर की, लेकिन वो हमेशा अपना धन देने से यानी रुपये पैसे देकर उन्होंने मेरी कोई मदद नहीं की। तो इस प्रकार पहले स्टेंजा में कवि ये कहता है कि किस प्रकार वह कठिन परिस्थितियों में पड़ गया और उसने अपने मित्रों रिश्तेदारों से इस संबंध में मदद के लिए निवेदन किया, लेकिन किसी भी मित्र ने उसकी आर्थिक मदद नहीं की। सभी ने उस, सिर्फ उसको अच्छी सलाह दी, लेकिन किसी ने भी उसको रुपये पैसे देकर उसकी मदद नहीं की। अब है अपना दूसरा स्टेंजा। दूसरे स्टेंजा में कवि कहता है कि let them go I exclaimed, I have a friend at my side to lift me and aid me, whatever betide, to trust to the world is to build on the sand, I will trust but in heaven and my good right hand. तो कवि कहता है कि जब किसी मित्रों ने उनकी, उसकी कोई सलाह नहीं की या उसकी कोई मदद नहीं की, केवल मात्र सलाह दी, तो वह उनसे नाराज हो गया और उसके, उनको ऊपर उन्होंने गुस्सा करके कवि ने कहा कि लेट देम गो, उनको जाने दो। आई एक्सक्लेम, कवि ने गुस्से में कहा, कवि ने गुस्से में कहा कि लेट देम गो, उनको जाने दो। आई हैव ए फ्रेंड, कि मेरे पास एक मित्र है, एट माई साइड, मेरी तरफ। तो कवि ने कहा कि उन्होंने मेरी कोई मदद नहीं की है तो उनको जाने दो। आई हैव ए फ्रेंड, एक मेरे मित्र है, एट माई साइड, मेरी तरफ, तो मेरी तरफ मेरा एक मित्र है, उनको जाने दो, उनसे मुझे कोई लेना देना नहीं है। टू लिफ्ट मी, जो मुझे ऊपर उठाएगा, एंड एड मी, एड कहते हैं सहायता। तो कवि ने कहा कि let them go I exclaimed, मैंने कहा उनको जाने दो। I have a friend at my side, कि मेरी अपनी तरफ मेरा एक मित्र है। टू लिफ्ट मी, मुझे ऊपर उठाने के लिए, एंड एड मी, और मेरी सहायता करने के लिए, वॉट एवर बिटाइड, चाहे कुछ भी हो, चाहे कुछ भी हो, मुझे ऊपर उठाने के लिए, मेरी सहायता करने के लिए मेरी तरफ एक मित्र है। To trust to the world, trust का अर्थ होता है विश्वास। To trust to the world, world कहते हैं विश्व, तो इस संसार में किसी व्यक्ति पर विश्वास करना, to trust to the world, संसार में किसी व्यक्ति पर विश्वास करना। To build on the sand, sand कहते हैं रेत, बिल्ड यानी बनाना, तो रेत का महल बनाने के समान है।
To trust to the world, इस विश्व में किसी व्यक्ति पर विश्वास करना, इस संसार में किसी व्यक्ति का विश्वास करना, इज है to build on the sand, रेत का महल बनाने के समान है। यानी इस दुनिया में कोई भी व्यक्ति विश्वसनीय नहीं है, किसी पर भी विश्वास नहीं किया जा सकता है। आई विल ट्रस्ट, लेकिन मैं विश्वास करूँगा, ट्रस्ट यानी विश्वास, आई विल ट्रस्ट, मैं विश्वास करूँगा, बट इन हेवन, हेवन का अर्थ है स्वर्ग और यहाँ अर्थ है ईश्वर से है, ईश्वर, and my good right hand यानी मेरा परिश्रम, माय गुड राइट हैंड से अर्थ है मेरा परिश्रम। तो कवि कहता है कि इस दुनिया में किसी पर भी विश्वास करना रेत का महल बनाने के समान है, लेकिन कवि कह रहा है कि आई विल ट्रस्ट, लेकिन मैं विश्वास करूँगा, बट इन हेवन, केवल ईश्वर पर, and my good right hand, good right hand यानी मेरे अच्छे दाहिने हाथ का मतलब है मेरे परिश्रम पर। तो कवि कह रहा है कि लेकिन मैं विश्वास करूँगा, लेकिन दो चीज़ों पर, पहला ईश्वर के ऊपर और दूसरा मेरे परिश्रम के ऊपर, क्योंकि ये दो ही चीज़ें हैं जो मेरी स्वयं की मदद करेगी। तो इस स्टेंजा के माध्यम से कवि सब मित्रों को छोड़ के सिर्फ ईश्वर और अपने हार्ड वर्क पर, अपने परिश्रम पर विश्वास करता है और वो संसार में किसी व्यक्ति का विश्वास करना रेत का महल बनाने के समान समझता है। आगे है अपना तीसरा स्टेंजा। तो इन पंक्ति, तीसरा जो स्टेंजा है वो है my courage revived in my fortunes despite and my hand was as strong as my spirit was light. It raised me from sorrow, it saved me from pain, it fed me and clad me again and again. तो इस स्टेंजा में कवि कहता है कि माई करेज रिवाइव्ड, मेरा साहस, रिवाइव्ड कहते हैं पुनर्जीवित होना, पुनः जागृत हो जाना। तो ऐसी स्थिति में जब कवि ने ईश्वर और अपने दाहिने हाथ पर विश्वास किया तो कवि का साहस पुनर्जीवित हो उठा, उसका हौसला जागृत हो गया। And in my fortune despite, दुर्भाग्य के बावजूद, दुर्भाग्य के बावजूद, तो कवि का दुर्भाग्य था कि वो बुरे दिनों में फंस गया था, लेकिन कवि कह रहा है कि जब मैंने ईश्वर के ऊपर और अपने कठिन परिश्रम के ऊपर विश्वास किया तो माई करेज रिवाइव्ड, मेरा हौसला पुनः जागृत हो गया। इन माई फॉर्चून्स डिस्पाइट, मेरे दुर्भाग्य के बावजूद। And my hand was, hand कहते हैं हाथ, परिश्रम, तो कवि कह रहा है कि मेरा हाथ एज स्ट्रोंग एज, उतना ही मजबूत था जितना कि माई स्पिरिट, स्पिरिट कहते हैं मन स्थिति, मनोस्थिति, और लाइट कहते हैं प्रसन्न, यहाँ प्रसन्न से अर्थ है। तो कवि कह रहा है कि इस हौसले की वजह से मेरा हाथ जितना मजबूत था उतनी ही मेरी मन स्थिति भी मजबूत थी, यानी मैं बिल्कुल अंदर से जितना मजबूत था उतना ही मैं वर्क से भी मजबूत था।
It raised me from sorrow, और इन सब चीज़ों ने रेज्ड यानी ऊपर उठा लिया, फ्रॉम सोरो, सोरो का अर्थ होता है दुख। तो मेरे कठिन परिश्रम ने और मेरी मन स्थिति ने मुझे दुखों से ऊपर उठा लिया, दुख से बाहर निकाल लिया। एंड इट सेव्ड मी, और इन्होंने मुझे बचा लिया फ्रॉम पेन, पेन कहते हैं दर्द, कष्ट। तो मेरी मन स्थिति, अच्छी मन स्थिति ने और मेरे हाथ के परिश्रम ने मुझे कष्टों से बचा लिया और मुझे दुख से बाहर निकाल दिया, दुख से उबार दिया। इट फेड मी, और इन्होंने मुझे भोजन खिलाया। फेड कहते हैं भोजन खिलाना, पोषण करना। तो इन कठिन परिश्रम की वजह से और ईश्वर की कृपा से, ईश्वर की कृपा से मैंने इट फेड मी, इन्होंने मुझे भोजन खिलाया। एंड क्लेड मी, क्लेड मी कहते हैं वस्त्र देना, कपड़े पहनाना। और उन्होंने मुझे बार बार वस्त्र दिए, वस्त्र पहनाए, अगेन एंड अगेन, बार बार। तो कवि कह रहा है कि मेरे कठिन परिश्रम और ईश्वर की कृपा से, ईश्वर के ऊपर विश्वास होने की वजह से मेरा मन का हौसला बढ़ गया और मैंने बार बार जो है मुझे इन दोनों चीज़ों ने मुझे बार बार भोजन खिलाया, बार बार वस्त्र पहनाए। ठीक है, तो कहने का मतलब हार्ड वर्क और गॉड, ईश्वर के ऊपर विश्वास, दो ही चीज़ें कवि के जीवन में परिवर्तन लाने में सफल हुई। आगे है अपना चौथा स्टेंजा। तो My Good Right Hand poem का चौथा स्टेंजा है, The friends who had left me came back every one, and darkest advisers looked bright as the sun. I need them no more as they all understand. I thank thee, I trust thee, my good right hand. तो कवि कह रहा है कि जब मैं वापस अपने कठिन परिश्रम की वजह से, मैं अपनी कठिनाई से या अपनी खराब परिस्थिति से बाहर निकल गया, तो फिर उसके साथ क्या हुआ? तो the friends who had left me, तो कवि कह रहा है कि वो मित्र, वू हैड लेफ्ट मी, जिन्होंने मुझे मेरी बुरी परिस्थिति में, मेरे कठिन समय में मुझे छोड़ दिया था, come back everyone, came back everyone, वो सब वापस आ गए। तो कवि कह रहा है कि जिन मित्रों ने मुझे अपनी कठिन परिस्थिति में छोड़ दिया था, वो सभी मित्र जब मैं अपने बुरे दिनों से बाहर निकल गया तो वो सब वापस आ गए, सब मेरे पास वापस आ गए। एंड द डार्केस्ट, डार्केस्ट कहते हैं दुखी, उदास, एडवाइजर्स यानी सलाह, और जो सलाह देने वाले दुखी और उदास व्यक्ति थे, लुक्ड, वो अब दिखाई देने लगे, ब्राइट यानी प्रसन्न, एज द सन, सूर्य की भांति। और मुझे जो सलाह देते समय जो उदास थे, दुखी थे, वो अब सूर्य के समान प्रसन्न दिखाई दिए, यानी उनके चेहरे खिल गए, वो उनमें प्रसन्नता आ गई। आई नीड, मुझे जरूरत नहीं थी, आवश्यकता नहीं थी, देम उनकी, no more, I need them no more, और अब उन, मेरे को उनकी कोई आवश्यकता नहीं थी। एज दे ऑल अंडरस्टैंड, जैसा कि वो सब जान गए कि अब मैं अब कठिनाई से निकल चुका हूँ, मुझे उनकी कोई आवश्यकता नहीं है। एज दे ऑल अंडरस्टैंड, ऐसा वो सब जान गए, समझ गए। आई थैंक दी, मैं धन्यवाद देता हूँ। आई थैंक दी, मैं उसे धन्यवाद। आई ट्रस्ट दी, मैं उस पर विश्वास करता हूँ। माय गुड राइट हैंड, मेरे दाहिने हाथ, और मेरे दाहिने हाथ का मतलब है हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम। तो कवि कहता है कि हे मेरे दाहिने हाथ, मैं तुम्हें धन्यवाद देता हूँ। हे मेरे हार्ड वर्क, मैं तुम्हें धन्यवाद देता हूँ। I thank दी, मैं तुम्हें धन्यवाद देता हूँ। I trust दी, मैं तुम्हारे ऊपर विश्वास करता हूँ। My good right hand, मेरे दाहिने हाथ यानी मेरे हार्ड वर्क, कि तुमने मुझे परेशानी से निकाल दिया और एक नया संबल प्रदान किया ताकि मैं अपने जीवन को सफल बना सकूँ और तुमने मेरे उदास जीवन में प्रसन्नता और खुशी भर दी, इसके लिए तुम्हें बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये तो था इस पोइम का पूरा, अ, एक्सप्लेनेशन कि अपन इस पोइम को समझें। अब इसमें अपन किस प्रकार एक्सप्लेनेशन लिखेंगे, अपन एक स्टेंजा का एक्सप्लेनेशन लिख के भी समझ लेते हैं। तो ये अपना पहला स्टेंजा है, I fell into grief, यहाँ से लगा के there gold. तो ये पहला स्टेंजा है। अगर ये स्टेंजा मान लो परीक्षा में आ जाए तो किस प्रकार अपना ref-, explanation with reference to the context अपन लिखेंगे। तो सबसे पहले अपन लिख लेते हैं रेफरेंस। रेफरेंस का मतलब होता है प्रसंग। These lines have been taken, ये पंक्तियां ली गई है from the poem Kavita my good right hand, मेरा अच्छा दाहिना हाथ, कंपोज्ड बाय चार्ल्स मैके। तो ये जो पंक्तियां हैं चार्ल्स मैके की कविता my good right hand से ली गई है। तो केवल पोइम का नाम और पोइट का नाम बदल जाएगा, बाकी पहले ही अपन सीखे हैं उसी तरह से अपन को रेफरेंस लिखना है कि these lines have been taken from the poem, ये कॉमन रहेगा। फिर पोइम का नाम है my good right hand और इसका कंपोज्ड बाय, जिसकी रचना की गई है चार्ल्स मैके द्वारा। तो ये अपन को लिखना, these lines have been taken from the poem my good right hand composed by Charles Mackay. दूसरी चीज आती है context, प्रसंग। The poet describes, तो इन पंक्तियों में जैसा कि अपन ने पढ़ा है कि इस पंक्तियों में कवि अपनी दुखी स्थिति का वर्णन करता है, तो the poet describes, कवि वर्णन करता है his poor conditions, अपनी गरीब स्थिति का, अपनी दयनीय स्थिति का वर्णन करता है। एंड ही डिस्क्राइब्स बिहेवियर, और वह वर्णन करता है बिहेवियर ऑफ his friends, अपने मित्रों के व्यवहार का, एंड रिलेटिव्स, अपने संबंधियों के व्यवहार का, इन पुअर कंडीशन। तो अपनी गरीब की स्थिति में, दयनीय स्थिति में उसके मित्रों और उसके संबंधियों का किस प्रकार का व्यवहार है उसका वर्णन भी कवि इस स्टेंजा में करता है। अब अपन लेते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। तो अपन इस चौथे पहले स्टेंजा का एक्सप्लेनेशन किस प्रकार लिखेंगे, तो एक्सप्लेनेशन व्याख्या, the poet says that, कवि कहता है कि he was in poor condition. जैसा कि अपन ने पहले स्टेंजा में पढ़ा है तो कवि कहता है कि वह एक गरीब स्थिति में था। तो the poet says that, कवि कहता है he was in poor condition, कि वह गरीब स्थिति में था। And he complain to his friends and relatives, और कवि अपने मित्रों और अपने रिश्तेदारों को इस बात की शिकायत करता है या उनसे मदद के लिए निवेदन करता है। तो ही कंप्लेंट, उसने शिकायत की टू his friends, अपने मित्रों को, एंड रिलेटिव्स, अपने संबंधियों को। तो कवि ने अपने मित्रों और अपने संबंधियों को इस बारे में शिकायत की। He tried to find out, और उसने कोशिश की टू फाइंड आउट, ढूंढने की, ए फ्रेंड, ऐसे एक मित्र की, वो could help him, जो उसकी मदद कर सके। तो कवि ने एक ऐसे मित्र की तलाश करने भी की भी कोशिश की जो उसकी मदद कर सके।
His friends and relatives, लेकिन उसके मित्र और संबंधी वर अनविलिंग, अनविलिंग यानी नहीं चाहते थे या इच्छा नहीं थी उनकी, टू हेल्प हिम, उसकी मदद करने की। तो कवि ने अपने मित्रों और अपने रिश्तेदारों से मदद के लिए निवेदन किया, लेकिन उनके मित्रों और रिश्तेदारों की अनविलिंग यानी इच्छा नहीं थी टू हेल्प हिम, उसकी मदद करने की, लेकिन उसके मित्रों और रिश्तेदारों की उसकी मदद करने की कोई इच्छा नहीं थी। They gave the poet only good advice, तो उन्होंने कवि को केवल अच्छी सलाह दी, बट नो मनी, लेकिन उसको कोई भी पैसा नहीं दिया, यानी उसको सलाह ज़रूर दे दी लेकिन उसकी आर्थिक रूप से कोई मदद उसके मित्रों और रिश्तेदारों ने नहीं की। The poet search, इस प्रकार कवि की तलाश फॉर ए ट्रू फ्रेंड, एक सच्चे मित्र की, रिमेंड रही वेन यानी व्यर्थ। तो कवि को मदद करने के लिए एक सच्चा मित्र चाहिए था और इस प्रकार कवि की एक सच्चे मित्र की जो तलाश थी वो व्यर्थ रही, यानी कवि को ऐसा कोई मित्र नहीं मिला जो उसकी मदद कर सके। अब इसके बाद जो एक्सप्लेनेशन के बाद आता है क्रिटिकल कमेंट्स। अब आता है अपना क्रिटिकल कमेंट्स। तो क्रिटिकल कमेंट्स जैसा कि अपन ने पहले के एक्सप्लेनेशन में भी सीखा है कि आपको जनरल क्रिटिकल कमेंट्स लिखने हैं। नंबर एक, the poet has used simple and beautiful language, कवि ने साधारण और सुंदर भाषा का प्रयोग किया है। तो ये क्रिटिकल कमेंट्स अपने कोई भी स्टेंजा है उसके क्रिटिकल कमेंट्स में अपन लिख सकते हैं। दूसरा, the poet has used simple words in the poem, कवि ने अपनी कविता में साधारण शब्दों का प्रयोग किया, ये कमेंट्स भी अपन लिख सकते हैं। The poet has used good style in the poem, कवि ने कविता में एक अच्छी शैली का प्रयोग किया है, ये कमेंट्स भी लिख सकते हैं। और the poem gives deep and sound message, कि यह कविता एक गहरा और स्पष्ट संदेश देती है, ये कमेंट भी अपन लिख सकते हैं। तो इन चारों कॉमन कमेंट को अपन किसी भी स्टेंजा के एक्सप्लेनेशन के साथ क्रिटिकल कमेंट्स के रूप में लिख सकते हैं। अब परीक्षा में आपके एक प्रश्न और आता है कि पोएम से संबंधित दो या तीन आपके छोटे-छोटे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इस पोएम से भी संबंधित दो तीन प्रश्न अपने इंपॉर्टेंट है, तो वो अपन देख लेते हैं कि इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन-कौन से हैं। पहला प्रश्न है इस पार्ट का जो बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है पहला, कि why did poet's search for a friend prove to be fruitless. Poet's search, कवि की तलाश, फॉर ए फ्रेंड एक मित्र के लिए, प्रूव साबित हुई फ्रूटलेस यानी निरर्थक। तो कवि की एक अच्छे मित्र की जो तलाश थी वो निष्फल साबित कैसे हुई या वो असफल साबित कैसे हुई? तो the poet search for a friend proved to be fruitless, कवि की एक अच्छे मित्र की तलाश फ्रूटलेस यानी निष्फल साबित हुई, बिकॉज क्योंकि when he fell into grief, क्योंकि जब कवि दुख में पड़ गया, एंड डिफिकल्टीज कठिनाइयों से गिर गया, ही सर्च उसने तलाश की फॉर ए फ्रेंड एक ऐसे मित्र की वो कुड हेल्प हिम जो उसकी मदद कर सके, लेकिन नन ऑफ हिज फ्रेंड्स उसके मित्रों में से किसी ने भी हेल्प्ड हिम उसकी मदद नहीं की।
ऑल हिज फ्रेंड्स, उसके सभी जो मित्र थे, वर फेयर वेदर फ्रेंड्स, उसके सभी मित्र सुख के साथी थे, यानी दुख के कोई साथी नहीं थे। दुख या परेशानी में उन, उसके किसी मित्र ने कोई सहायता नहीं की, इसलिए कवि की जो अच्छे मित्र की जो तलाश थी वो निष्फल साबित हुई या असफल साबित हुई। अब है दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न है अपना, what makes the poet unhappy, किस बात से कवि अप्रसन्न हो जाता है, किस बात से कवि नाराज हो जाता है। तो सीधा सा है कि द पोएट रिक्वेस्टेड, कवि ने निवेदन किया, हिज फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स, अपने मित्रों और संबंधियों को, टू हेल्प हिम। तो जैसा कि अपन ने पढ़ा है कि कवि कठिन परिस्थिति में गिर गया था और ही रिक्वेस्टेड, उसने निवेदन किया हिज फ्रेंड्स, अपने मित्रों को, एंड रिलेटिव संबंधियों को, टू हेल्प हिम, अपनी मदद करने का। लेकिन नन ऑफ हिज फ्रेंड्स, उसके किसी भी मित्र ने हिज फ्रेंड्स हेल्प्ड हिम, उसकी मदद नहीं की। तो कवि ने अपने सभी मित्रों और संबंधियों को मदद करने के लिए निवेदन किया, लेकिन उसके किसी भी मित्र ने उसकी कोई मदद नहीं की। They gave him good advice, उन्होंने उसको अच्छी सलाह जरूर दी, बट नो मनी, लेकिन उसको कोई पैसा नहीं दिया, जो कि कवि को पैसे की ज़रूरत थी, गरीब स्थिति में था तो उसको पैसे की ज़रूरत थी, तो उन्होंने कोई पैसा नहीं दिया, उसको सलाह जरूर दी। So the poet was unhappy या सो ही वाज अनहैप्पी, इसलिए कवि अप्रसन्न था, कवि नाराज था। अब है अपना तीसरा क्वेश्चन। तीसरा प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है जो परीक्षा में जनरली पूछा जाता है कि what are the two things या व्हाट आर टू थिंग्स, वो दो चीज़ें कौन कौन सी थी द पोएट पुट्स, जिसमें रखता है कवि हिज ट्रस्ट, अपना विश्वास। तो ऐसी कौन सी दो चीज़ें थी जिसमें कवि पूर्ण विश्वास रखता है, पूरा विश्वास रखता है। तो नंबर एक हेवन, हेवन यानी स्वर्ग, और ये स्वर्ग से अर्थ है यहाँ गॉड, ईश्वर। तो कवि पहली चीज़ तो थी ईश्वर, जिसके ऊपर कवि ने विश्वास किया, हेवन गॉड यानी ईश्वर। तो कवि दो चीज़ों के ऊपर विश्वास रखता था, पहली हेवन यानी गॉड, और दूसरा माई गुड राइट हैंड से है उस good right hand, good right hand का मतलब है हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम। तो कवि ने दो चीज़ों पर अपना विश्वास किया है, पहला है हेवन यानी गॉड ईश्वर, और दूसरा गुड राइट हैंड यानी हार्ड वर्क। तो कवि दो चीज़ों के ऊपर ट्रस्ट करता है, नंबर वन हेवन यानी गॉड के ऊपर, ईश्वर के ऊपर, और नंबर दो गुड राइट हैंड यानी हार्ड वर्क के ऊपर, कठिन परिश्रम के ऊपर कवि विश्वास करता है। तो ये थे अपने तीनों महत्वपूर्ण प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।